Hello and welcome to Video Guru. Video Guru में आपका स्वागत है। आज का जो सेशन है that is based on syllogism. Syllogism के बारे में इसके पहले के सेशन में आपने दो स्टेटमेंट पढ़े होंगे जो कि डायरेक्ट रिलेशन का है। अब अगर आपने नहीं देखा तो उसके पहले का लेक्चर देखना मत भूलिएगा, क्योंकि वो आपका बेसिक पार्ट वन है। अब इस वाले पार्ट में हम लोग क्या करेंगे, दो और स्टेटमेंट बेसिक के करेंगे। जैसे पिछले वाले में हम लोगों ने किन दो स्टेटमेंट्स की बात करी, एक उसमें बात करी सम की और एक ऑल की। ये दोनों ही स्टेटमेंट ऐसे थे जो किसी दो एलिमेंट के बीच में पॉजिटिव या सकारात्मक रिलेशन को रिप्रेजेंट करने वाले थे। अब जो हम लोग करने वाले हैं वहां पे नेगेटिव स्टेटमेंट्स को हम लोग डील कर रहे होंगे। आइए चलते हैं सबसे पहला नेगेटिव स्टेटमेंट जो कि सम नॉट का है। लेकिन if it is written some A are not B, तो इसके डायग्राम को कैसे ड्रॉ करेंगे और ये कैसा रिलेशन है, दिस इज डायरेक्ट रिलेशन। ठीक है, अब लिखा हुआ है some A are not B, तो आपको पता है ए का कुछ हिस्सा क्या है, that is negative to whom, B. A का कुछ हिस्सा नेगेटिव किसके लिए, बी के लिए। So it is called what, some A are not B. It means some part of A, A का कुछ हिस्सा ऐसा है जो बी के लिए क्या है, नेगेटिव है। अब ये संबंध व्यक्त तो करता है, लेकिन कैसा संबंध, नेगेटिव रिलेशन को रिप्रेजेंट करता है। यहां पे देखें तो ए का ये हिस्सा नेगेटिव है किसके लिए, बी के लिए। समझने की बात यह है कि अगर ए का ये हिस्सा नेगेटिव है बी के लिए, तो ए का बाकी हिस्सा, ध्यान से मेरी बात सुनना, ए का बाकी हिस्सा क्या बी के लिए नेगेटिव है? तो आपके पास जवाब आएगा कि no, rest part of A is what, neutral. किसके लिए, न्यूट्रल टू बी, अगले एलिमेंट के लिए न्यूट्रल है। अब अगर लिखा है some A are not B, तो उसमें हम समझते हैं ए का ये हिस्सा नेगेटिव है किसके लिए, बी के लिए। It means rest part of A is neutral to whom, B. मतलब ए का बाकी हिस्सा बी के लिए क्या है, न्यूट्रल है। अब जरा बी की तरफ से रिलेशन को समझने की कोशिश कर। बी का कौन सा हिस्सा ए के लिए नेगेटिव है, तो समझने वाली बात है कंप्लीटली बी सिर्फ ए के इस हिस्से के लिए नेगेटिव है, बाकी ए के न्यूट्रल हिस्से में कहीं पे भी बी अपने आप को एडजस्ट कर सकता है। तो अगर देखें तो एक बात समझ में आ गई कि बी का कंप्लीट हिस्सा ए से बाहर भी हो सकता है और ए के अंदर कंप्लीटली जाके वो पॉजिटिव रिलेशन भी बना सकता है। It means this all part of B is negative या फिर sorry neutral, all part of B is neutral to whom, neutral to A.
Except negative part of A. समझना बात को, ए के सिर्फ इस नेगेटिव पार्ट को छोड़कर बी बाकी ए के हिस्से के लिए क्या है, न्यूट्रल है। अब जब यहां पे कंक्लूजन की बात आती है तो सबसे पहला कंक्लूजन समझो, सम ए आर बी, क्या लिखा हुआ है, सम ए आर बी। समझना स्टेटमेंट पॉजिटिव है और ये कंक्लूजन कैसा है, सॉरी स्टेटमेंट कैसा है, नेगेटिव है, और कंक्लूजन कैसा है, पॉजिटिव है। तो एक बात मोटे तौर पे हम समझ सकते हैं कि किसी भी नेगेटिव स्टेटमेंट से पॉजिटिव कंक्लूजन हमेशा रॉन्ग होगा। दूसरा point, some A are not B. अब जरा इसमें आते हैं, ए का ये हिस्सा कंफर्म है, बी के लिए नेगेटिव है, लेकिन ए का बाकी हिस्सा बी के लिए क्या है, न्यूट्रल है। तो ये बाकी हिस्सा पॉजिटिव रिलेशन बना भी सकता है और नेगेटिव भी बना सकता है। अब आप बताइए कंक्लूजन किस टाइप का है, डेफिनेट टाइप का। इसका मतलब ये कंक्लूजन कहता है ये तभी सही होगा जब सम ए आर बी के लिए हम, मतलब ए का कुछ हिस्सा बी के लिए पॉजिटिव होगा, इस बात की हमारे पास श्योरिटी या गारंटी हो। तो आप बताओ न्यूट्रल हिस्सा जो है वो पॉजिटिव भी बना सकता है, नेगेटिव भी बना सकता है, मींस कि वो कोई गारंटी नहीं दे सकता। It means this conclusion will be does not follow. किसमें आएगा, डज नॉट फॉलो, यह गलत हो जाएगा। अब अगर इसी कंक्लूजन के सामने पॉसिबिलिटी लिखे, इज आ पॉसिबिलिटी, तो ये कंक्लूजन किस टाइप का हो जाएगा, पॉसिबिलिटी टाइप का हो जाएगा। अब समझो, some A R B is a possibility. अब देखो ए का ये हिस्सा बी के लिए नेगेटिव है, but the rest part of A is neutral to whom, B. अब जो न्यूट्रल एरिया है ए का, वो बी के साथ पॉजिटिव रिलेशन भी बना सकता है और नेगेटिव रिलेशन भी बना सकता है। इट मींस कि बी ए का ये न्यूट्रल हिस्सा बी के साथ पॉजिटिव बनाने की संभावना है। It means some A R B is a possibility. ये बात बिल्कुल सही है, करेक्ट। अब देखो, अब ये some A R B is a possibility के रूप में क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसी तरीके से अगर हम इसके रिवर्स में चलें, सम बी आर ए सबसे पहले समझ लेते हैं। देखो क्या बी ए को टच कर रहा है, डायरेक्टली डायग्राम में आपको नहीं दिख रहा है, तो आप बोलेंगे वो गलत हो गया, डज नॉट फॉलो में आएगा। फिर आप बोले कि क्या ये पॉसिबल है, some B R A is a possibility, तो आप बोलेंगे बी जो है वो न्यूट्रल है किसके लिए, ए के लिए। हाँ, इस हिस्से में ए के वो नहीं जाएगा, बाकी सभी हिस्से में ए के वो जाके टच कर सकता है, उसके अंदर भी कंप्लीटली जा सकता है। It mean some B R A is a possibility अगर लिखा है तो वो करेक्ट हो जाएगा। ये बात समझ में आई। अब देखो हम अगला देखो क्या लिखते हैं, some B are not A.
Some B are not A, इसको समझो, some B are not A. अब बताओ, कह रहे हैं कि बी का कुछ हिस्सा ए के लिए नेगेटिव है, स्टेटमेंट के मुताबिक ए का ये हिस्सा नेगेटिव है किसके लिए? बी के लिए। अब बताओ क्या बी ए के लिए नेगेटिव है? कोई कंफर्मेशन हमारे पास है कि बी का कोई हिस्सा ए के लिए नेगेटिव हो? तो हम बोलेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि बी ये कंप्लीट है और बी ए के न्यूट्रल वाले हिस्से में कहीं पे जाके अपने आप को एडजस्ट कर सकता है, मतलब वो ए के लिए अपने आप को फ्री महसूस कर रहा है, ए के घर में वो कहीं पे भी जाके बैठ सकता है। तो अब बताओ अगर नेगेटिव होता भी कहीं से, कहीं से नेगेटिव होता तो क्या बी ए के अंदर जा पाता? नहीं जा पाता। It means some B are not A का जो कंक्लूजन है वो कंफर्म, हमारे पास कोई कंफर्मेशन, हाँ वो बाहर हो सकता है, अलग हो सकता है, नेगेटिव बना सकता है। क्यों? क्योंकि ए के लिए क्या है? न्यूट्रल है। ए के लिए क्या है? न्यूट्रल है। तो ये इसके लिए नेगेटिव हो तो सकता है पर कोई कंफर्मेशन हमारे पास नहीं है। तो इफ इट इज रिटन, यदि ये लिखा है some B are not A तो वो कंक्लूजन रॉन्ग होगा। लेकिन अगर इसी को लिखे some B are not A is a possibility, अब देखो पहले तो यहां तक तो ये क्या हो जाएगा, डज नॉट फॉलो में आएगा, लेकिन अगर आगे पॉसिबिलिटी लगा है तो ये किस में आ जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, फॉलो के ऑप्शन में आ जाएगा। बात समझ में आई? अब जरा समझते हैं ऑल ए आर बी। क्या समझते हैं? ऑल ए आर बी, सभी ए क्या है? बी है। अब बताओ क्या सभी ए बी है? सभी ए बी है। अब ए को ये है, ए ये है, क्या ए बी के अंदर कंप्लीटली जा सकता है? पहले डायग्राम में अगर देखें तो डायरेक्टली दिख रहा है सभी ए बी नहीं दिख रहे हैं, और दूसरी बात ए बी के लिए नेगेटिव है और यहां पे पॉजिटिव कंक्लूजन दिया हुआ तो वो गलत हो जाएगा। हाँ, पॉजिटिव पॉसिबिलिटी के लिए चेक करना पड़ेगा पर डेफिनेटली में वो गलत है। अब ये डेफिनेट है, ऑल ए आर बी कह रहे सभी ए कंफर्म रूप से बी, मतलब ये मान ले रहा है कि कंफर्म है। अब बताओ क्या ये कंफर्म है कि सारा ए बी के अंदर जाएगा? नहीं कंफर्म है, तो ये किसमें आ जाएगा? डज नॉट फॉलो में आ जाएगा। इनफैक्ट ये डेफिनेटली डज नॉट फॉलो में आएगा। अब देखो अगर इसी को पॉसिबिलिटी लिखे, आगे लिख दें all A are B is a possibility, क्या लिख दें? All A are B is a possibility, सभी ए के बी होने की संभावना है। अब सोच के बताओ क्या सभी ए बी के अंदर जा सकता है? आपके दिमाग में फौरन क्लिक होने लगेगा कि ए का ये रेड वाला पार्ट है ना, ये क्या है, ये क्या है, ये नेगेटिव है, रेस्ट पार्ट तो न्यूट्रल है, वो न्यूट्रल वाला तो बी के अंदर जा सकता है, मतलब पॉजिटिव बना सकता है, लेकिन ये वाले का क्या करोगे, ये वाले का क्या करोगे, ये तो नेगेटिव है ना, तो क्या कंप्लीटली ए बी के साथ पॉजिटिव बनाएगा? 100% नहीं बना पाएगा, इसको छोड़कर बाकी बनाएगा, और इसको छोड़ने का मतलब ए 100% पॉजिटिव बी के साथ नहीं बना पाएगा। इट मींस कि ये कंक्लूजन किसमें आ जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। करेक्ट, ये पॉसिबल भी नहीं है। अब देखो, अगर यही कंक्लूजन लिखता ऑल ए आर बी और इसमें आपको पूछा कि क्या ये डज नॉट फॉलो है, डेफिनेटली डज नॉट फॉलो है, तो देखो डज नॉट फॉलो तो वो है ही है, चाहे वो डेफिनेटली डज नॉट फॉलो हो ना हो, डज नॉट फॉलो। अब अंतर क्या आता है डेफिनेटली डज नॉट फॉलो? एक बात समझो, डेफिनेटली डज नॉट फॉलो का मतलब होता है कि वो पॉसिबल भी नहीं है, पॉसिबल भी नहीं हो मतलब उसकी पॉसिबिलिटी भी गलत हो और वो खुद भी गलत हो, तो उसे डेफिनेटली डज नॉट फॉलो कहते हैं। मैं बता रहा हूं ये बात आपको कोई नहीं बताएगा। अब देखो डज नॉट फॉलो क्या होता है? डज नॉट फॉलो वो होता है दोनों। अब डेफिनेटली डज नॉट फॉलो वाला भी डज नॉट, भाई फॉलो नहीं कर रहा है, चाहे बिल्कुल फॉलो नहीं कर रहा है ऐसा बोलो, या फॉलो ही नहीं कर रहा है ऐसा बोल दो, तो डज नॉट फॉलो जो है वो डेफिनेटली डज नॉट फॉलो वाला भी डज नॉट फॉलो में आता है। और डज नॉट फॉलो एक बात और कहता है कि डेफिनेट वाले में अगर वो गलत है, मतलब नहीं दिख रहा है, लेकिन पॉसिबल है, मतलब अगर वो पॉसिबल है तो भी वो किसमें आएगा, डज नॉट फॉलो में ही आएगा। उम्मीद करते हैं यह बात आपको समझ में आ गई होगी। अब आगे चलते हैं इसके अगले कंक्लूजन की तरफ। All A R B is a possibility हमने कर ली। अब जरा करते हैं ऑल बी आर ए। देखो अगला कंक्लूजन हम लिखते हैं ऑल बी आर ए, सभी बी क्या है, ए है। अब जरा सोचो क्या सभी बी ए के अंदर जा सकता है? तो आपका जवाब आएगा बिल्कुल जा सकता है। पर बताओ बी जो है वो ए के लिए कंप्लीटली न्यूट्रल है, इस हिस्से में नहीं जाएगा, बाकी सबके साथ न्यूट्रल है। अब ये ए का पूरा घर है, ए के घर में ये एक रेड रूम है, बोल रहा है बी आया, उसका दोस्त बोलता है कि भाई ए बोलता है कि भाई इस कमरे में नहीं जाना, बाकी कहीं पे भी रहना, ठीक है ना। तो ये उसका क्या है, रेड जोन है, तो यहाँ पे उसको मना है, बाकी सब जगह पे वो जा सकता है। तो ऑल बी आर ए मतलब बी जो है वो हंड्रेड परसेंट ए के साथ पॉजिटिव रिलेशन बनाएगा। ये कंफर्मेशन वाला कंक्लूजन, जबकि हमें मालूम है कि ऑल बी आर ए संभव है। क्यों? क्योंकि न्यूट्रल है, ये न्यूट्रल जा भी सकता है और नहीं भी जा सकता, मतलब न्यूट्रल हिस्सा पॉजिटिव भी ए के लिए हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। तो क्या all B R A confirmation हमारे पास है कि वो पॉजिटिव ही होगा? कोई कंफर्मेशन नहीं। So this conclusion will be what, does not follow. ये किसमें आएगा? डज नॉट फॉलो में आएगा, डज नॉट फॉलो में आएगा। अब इसी का पॉसिबिलिटी लिख दें, लिख दें इज अ पॉसिबिलिटी, समझना बात को, इसी को लिख दे इज अ पॉसिबिलिटी। तो बताओ ऑल बी ए के अंदर जाने की संभावना तो आपको दिख रहा होगा कि इस हिस्से में नहीं जाएगा, बाकी हिस्से में जा सकता है, या फिर ऐसे समझे बी जो है वो ए के लिए क्या है, 100% न्यूट्रल है, और 100% न्यूट्रल का मतलब वो 100% पॉजिटिव भी कर सकता है, 100% नेगेटिव भी कर सकता है। So all B R is a possibility. अब यहीं पे देखो अगला कंक्लूजन आपके सामने रहेगा कि भाई no A R B, no A R B. अब नो ए आर बी का कंक्लूजन सोचो ऐसे ही, ए का ये हिस्सा नेगेटिव है, नो का मतलब 100% नेगेटिव, और no A R B conclusion लिखने का मतलब वो कंफर्मेशन दे रहा है। सोचो जरा, क्या 100% ए बी के लिए नेगेटिव है? ऐसी कोई कंफर्मेशन आपके पास है? नहीं है। हम बोलेंगे कि ये हिस्सा तो ए का बी के लिए नेगेटिव है, पर बाकी हिस्सा न्यूट्रल है, वो पॉजिटिव भी कर सकता है और नेगेटिव भी कर सकता है। It means we do not have 100% surety कि ए कंप्लीटली बी के लिए नेगेटिव होगा, है ना। तो नो ए आर बी का कंक्लूजन उस कंडीशन में क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब इसी के सामने लिखे इज अ पॉसिबिलिटी। अब ये किसमें आएगा, डज नॉट फॉलो में आएगा, डज नॉट फॉलो। और आगे लिख दे इज अ पॉसिबिलिटी, ये एक संभावना है। तब सोचो कि ए जो है ये हिस्सा ए का बी के लिए नेगेटिव है, बाकी न्यूट्रल हिस्सा पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। अब मान लो बाकी न्यूट्रल हिस्सा नेगेटिव बन जाए तो चांस बना ना, बाकी न्यूट्रल नेगेटिव, ये कंफर्मली नेगेटिव है तो 100% नेगेटिव ए बी के लिए बना लेगा, मतलब no A R B is a possibility का कंक्लूजन उस कंडीशन में क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अब देखो सोच है, अब यही सोच हम आपके अंदर डेवलप करना चाह रहे हैं। अगर ये सोच डेवलप हो गई तो कोई भी कंक्लूजन, कोई भी क्वेश्चन आपको प्रॉब्लम नहीं करेगा, ठीक है ना। अब ऐसे ही समझते हैं, अगर इसी को लिख दें उल्टे तरफ से तो भी वही बात आएगी, नो बी आर ए, तो no B R A B A के लिए न्यूट्रल है, नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, मतलब कंफर्मेशन नहीं दे पाएँगे। लेकिन अगर उसी के आगे पॉसिबिलिटी लिख दे no B R A is a possibility, कोई भी बी के ए नहीं होने की संभावना है, तब हम लोग बोलेंगे क्या कि हाँ भाई न्यूट्रल है, न्यूट्रल 100% पॉजिटिव भी हो सकता है, 100% नेगेटिव भी हो सकता है, है ना, तो करेक्ट हो जाएगा। ठीक, अब आगे चलते हैं, इसमें एक और कंक्लूजन देखते हैं। जैसे लिखा हुआ है some B are not A, यह भी बताया ना some B are not A, ये वाला कंक्लूजन समझ लेना, ये पॉसिबल है। अब अगर यहां पे लिखे some A are not B, इसको डेफिनेट तो नहीं कर सकते सम बी आर नॉट में, हमने यहां पे बताया है उसको, है ना, some B are not A definite नहीं कर सकते, लेकिन पॉसिबिलिटी में सही हो जाएगा। अब आगे चलते हैं अपने अगले कंक्लूजन की तरफ, अगले कंक्लूजन की तरफ चलते हैं। देखो भाई ये डायरेक्ट रिलेशन में हमने तीन स्टेटमेंट डिस्कस कर लिए, ये चौथा स्टेटमेंट है और ये सबसे सिंपल है और बहुत क्लियर है। यहां पे क्या है, कह रहे हैं no A R B. No A R B कहने का मतलब हुआ ए जो है वो कंप्लीटली नेगेटिव है किसके लिए, बी के लिए, है ना। अब यहां पे कंप्लीट नेगेटिव होने का मतलब ए जो है वो पूरी तरीके से रिस्ट्रिक्टेड है किसके लिए, बी के लिए, और बी रिस्ट्रिक्टेड है किसके लिए, ए के लिए।
तो A is negative to B, B is negative to A. अब समझो यहां पे कोई भी कंक्लूजन लिखे, जैसे लिखता है पहला कंक्लूजन, कंक्लूजन नंबर वन। अब देखो कंक्लूजन नंबर वन क्या कहता है। कंक्लूजन नंबर वन कहता है some A are not not B, कुछ ए बी नहीं है। तो आप बोलेंगे बताओ सही या गलत, तो मैं बोलूंगा बिल्कुल सही। कैसे? ए कंप्लीटली नेगेटिव है, मतलब हंड्रेड परसेंट नेगेटिव है, किसके लिए? बी के लिए। इट मींस कि हम कह सकते हैं कि कुछ हिस्सा ए का बी के लिए नेगेटिव है। We can say it means this conclusion is definitely true. अगला लिखा हुआ है some B are A, some B are not A. क्या लिख रहा है? Some B are not A. B का कुछ हिस्सा क्या नहीं है? ए नहीं है। तो आप समझो अगर ए बी के लिए कंप्लीटली रिस्ट्रिक्टेड है, it means B is also restricted to whom? A, है ना, कंप्लीटली। तो अब नो ए आर बी है तो पहली बात तो यहां से निकल के आती है नो बी आर ए। अब नो बी आर ए है तो इट मींस अगर जहां पे भी नो, जैसे जहां ऑल होता है वहां सम का कंक्लूजन हमेशा सही होता है, ऐसे ही जहां नो होता है वहां सम नॉट का कंक्लूजन डेफिनेटली ट्रू होता है। तो यहां पे अगर कहता है नो बी आर ए और कंक्लूजन लिखता है some B are not A, तो हम बोलेंगे ये कंक्लूजन क्या हो जाएगा? डेफिनेटली ट्रू हो जाएगा। बात आई समझ में? अब यहां पे समझो, अब इसके अलावा कोई भी कंक्लूजन आपको दिए जाएंगे वो सभी के सभी गलत हो जाएंगे। क्यों? यहां पे पॉसिबिलिटी भी कोई नहीं बनाता, पूछो क्यों? अब मैं जवाब दूंगा। देखो कोई भी यहां पे न्यूट्रल जोन नहीं है। अभी तक जितने भी डायग्राम हमने बनाए, चाहे आप सम का ले लीजिए या ऑल का ले लीजिए या सम नॉट का ले लीजिए, हर जगह पे न्यूट्रल एरिया था, पर यहां पे कोई न्यूट्रल नहीं। यहां क्लियर कट है कि ए कंप्लीटली नेगेटिव है बी के लिए, B is also completely hundred percent negative to whom? A. मतलब कोई न्यूट्रल एरिया नहीं, तो कोई पॉसिबिलिटी वाली बात ही नहीं करनी है। यहां पे जो भी होगा डेफिनेट होगा, क्लियर कट होगा, ठीक है ना। तो अब यहां पे सम ए आर बी, मतलब जैसे दुकान पे नेगोशिएशन नहीं होता, बोलते हैं हमारे यहाँ फिक्स प्राइस है, कोई नेगोशिएशन का कोई चांस नहीं है, वैसा समझ लीजिएगा, है ना। तो यहाँ कोई नेगोशिएशन नहीं होता है। अब देखो सम अगर नो ए आर बी लिखा हुआ है तो नो बी आर ए पहला सही होता है, some A are not B और some B are not A का कंक्लूजन बिल्कुल सही होता है। अब यहीं पे कंक्लूजन लिख दे some A R B, some A R B लिखेगा तो क्या बोलोगे? मैं बोलूंगा ये गलत हो जाएगा। क्यों बोलो क्यों? अगर लिखा हुआ है सम ए आर बी तो मैं बोलूंगा ये कंक्लूजन रॉन्ग हो जाएगा। और ये कंक्लूजन महज डज नॉट फॉलो नहीं, This is definitely does not follow. Why I am saying this is definitely does not follow? ऐसा हम क्यों कह रहे हैं कि ये डेफिनेटली डज नॉट फॉलो में आएगा? क्यों? क्योंकि ये संभव ही नहीं है। क्यों? क्योंकि ए कंप्लीटली नेगेटिव है बी के लिए, तो ए क्या बी को किसी रू-, सूरत में या किसी कंडीशन में टच कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। It means this conclusion is what? Definitely does not follow के अंदर आएगा। अब आप सोच रहे होगे क्यों ऐसा लिख रहे हैं। पहली बात तो आपको जब क्वेश्चन पूछेगा कि बताइए इनमें से कौन सा फॉलो करता है कौन सा फॉलो नहीं करता, तो ये तो डज नॉट फॉलो में ही आएगा, सम ए आर बी, है ना। लेकिन आजकल कुछ कंक्लूजन आपसे ऐसे पूछता है, find the conclusion which is definitely does not follow. It means वो कहना चाह रहा है कि जितने भी कंक्लूजन लिखे हैं उसको चेक करिए और देखिए कंक्लूजन गलत हो, उसकी पॉसिबिलिटी भी गलत हो, वो संभव भी ना हो, तो उसे आप क्या कहेंगे? डेफिनेटली डज नॉट फॉलो कहेंगे। तो इस तरीके से आपका कंक्लूजन आपके एग्जाम में आता है। आ-, अगर ऐसा आता है डेफिनेटली डज नॉट फॉलो तो आप मार्क कर सकते हो, ठीक है ना। तो डेफिनेटली डज नॉट फॉलो का क्या मतलब हुआ कि वो खुद तो गलत दिखे ही दिखे और उसकी पॉसिबिलिटी भी गलत दिखे, मतलब वो पॉसिबल भी ना हो, करेक्ट है। ऐसे ही सम बी आर ए भी आप कर सकते हो, correct. All A R B भी और ऑल बी आर ए भी हर सूरत में हर कंडीशन में क्या होगा? रॉन्ग हो जाएगा, करेक्ट है। तो अभी तक के लिए बस इतना ही, आपसे हम फिर से मिलेंगे। ये डायरेक्ट रिलेशन हम लोगों ने कर लिया, अब आगे मिलेंगे तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे लेंगे जहां पे इनडायरेक्ट रिलेशन होगा। ये जितना बेसिक था वो आपने देख लिया। अब इनडायरेक्ट रिलेशन को कैसे हम अप्रोच करते हैं वो हम आपको बताएंगे और हम लोग क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी करेंगे। तो अभी तक के लिए बस इतना ही। Thank you so much, all the best, bye and take care.